हरे कृष्णा, राधे राधे। तो आज के वीडियो में मैं लेके आई हूँ षट्तिला एकादशी 2024 में कब है, तो आइए जानते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार माघ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को षट्तिला एकादशी का त्यौहार मनाया जाता है। एकादशी तिथि की शुरुआत पाँच जनवरी शाम पाँच बजकर चौबीस मिनट पर शुरू होगी और इसकी तिथि का समापन छः जनवरी को शाम चार बजकर सात मिनट पर होगा। उदया तिथि के अनुसार षट्तिला एकादशी को एकादशी छः फरवरी को मनाई जाएगी। सात फरवरी को सुबह छः सात बजकर छः मिनट से लेकर नौ बजकर अठारह मिनट तक रहेगा। षट्तिला एकादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा का विधान है। ज्योतिष के अनुसार षट्तिला एकादशी पर तिल का बेहद खास महत्व है। इस व्रत में तिल से स्नान, तिल से हवन, तिल से तर्पण, तिलों का दान और तिलों से बनी चीज़ों का सेवन करना अत्यंत शुभ माना गया है। इस बार षट्तिला एकादशी का व्रत 6 फरवरी मंगलवार को रखा जाएगा। षट्तिला एकादशी को एक चीज़ बहुत ही खास है जो कि बाज़ार से खरीद के ज़रूर लाएं, आर्थिक स्थिति ठीक होगी। वह चीज़ है एक नारियल मार्केट से ज़रूर लाएं और भगवान विष्णु की पूजा में रखें। फिर उसके अगले दिन अपनी तिजोरी में रख दें। ये बेहद ही खास उपाय है। तो आइए सुनते हैं षट्तिला एकादशी की कथा। षट्तिला एकादशी की कथा के अनुसार प्राचीन काल में मृत्यु लोक में एक ब्राह्मणी रहती थी। वह सदैव व्रत किया करती थी। एक समय वह एक मास तक व्रत करती रही। इससे उसका शरीर अत्यंत दुर्बल हो गया। यद्यपि वह अत्यंत बुद्धिमान थी, तथापि उसने कभी देवताओं या ब्राह्मणों के निर्मित अन्न या धन का दान नहीं किया था। इससे मैंने सोचा कि ब्राह्मणी ने व्रत आदि से अपना शरीर शुद्ध कर लिया है, अब इसे विष्णु लोक तो मिल ही जाएगा, परंतु इसने कभी अन्न का दान नहीं किया, इससे इसकी तृप्ति होना कठिन है। भगवान ने आगे कहा, ऐसा सोचकर मैं भिखारी के वेश में मृत्युलोक में उस ब्राह्मणी के पास गया और उससे भिक्षा मांगी। ब्राह्मणी बोली, महाराज किस लिए आए हो? मैंने कहा, मुझे भिक्षा चाहिए। इस पर उसने एक मिट्टी का ढेला मेरे भिक्षा पात्र में डाल दिया। मैं उसे लेकर स्वर्ग में लौट आया। कुछ समय बाद ब्राह्मणी फिर शरीर त्याग कर स्वर्ग में आ गई। उस ब्राह्मणी को मिट्टी का दान करने से स्वर्ग में सुंदर महल मिला, परंतु उसने अपने घर को अनादि सब सामग्रियों से शून्य पाया। घबरा कर वह मेरे पास आई और कहने लगी कि भगवान, मैंने अनेक व्रत आदि से आपकी पूजा की, परंतु फिर भी मेरा घर अनादि सब वस्तुओं से शून्य है, इसका क्या कारण है? इस पर भगवान कहा, पहले तुम अपने घर जाओ, देव स्त्रियाँ आएगी तुम्हें देखने के लिए। पहले उनसे षट्तिला एकादशी का पुण्य और विधि सुन लो, तब द्वार खोलना। मेरे ऐसे वचन सुनकर वह अपने घर गई। जब देव देव स्त्रियाँ आई और द्वार खोलने को कहा तो ब्राह्मणी बोली, आप मुझे दे, दे, देखने आई है तो षट्तिला एकादशी का महात्म मुझसे कहो। उनमें से एक देवस्त्री कहने लगी कि मैं कहती हूँ। जब ब्राह्मणी ने षट्तिला एकादशी का महात्म सुना तब द्वार खोल दिया। देवांगनाओं ने उसको देखा कि न तो वह गांधर्वी है और न ही आसुरी है, वरन पहले जैसी मानुषी है। उस ब्राह्मणी ने उनके कथानुसार षट्तिला एकादशी का व्रत किया। इसके प्रभाव से वह सुंदर और रूपवती हो गई तथा उसका घर अनादि समस्त सामग्रियों से युक्त हो गया। अतः मनुष्यों को मूर्खता त्याग कर षट्तिला एकादशी का व्रत और लोभ न करके तिलादि का दान करना चाहिए। इससे अनेक प्रकार के कष्ट, दुर्भाग्य, दरिद्रता दूर होकर मोक्ष मिलता है। तो फिर से मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।